हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है। ठीक है, आज हम बात करने वाले हैं biology class 12th का एक चैप्टर है जिसका नाम है human reproduction. तो आज हम human reproduction के बारे में बात करेंगे और फिर हम धीरे-धीरे करके इसे कंप्लीट करेंगे और देन हम नेक्स्ट चैप्टर्स में चलेंगे। आई होप आप को ये चैप्टर पसंद आएगा और हम चीज़ों को बहुत आसानी से और काफ़ी अच्छे से चीज़ों को समझ कर पढ़ेंगे, क्योंकि ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे वो थ्योरी एग्ज़ाम हो चाहे हमारा कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो। तो हम NEET की बात कर लें या फिर BoardExams की बात कर लेते हैं, दोनों के लिए इम्पोर्टेंट है और काफ़ी क्वेश्चंस यहाँ से देखने को मिलते हैं। तो चलिए हम ज़्यादा वक्त ना गवाते हुए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। देखिए, यदि हमें human reproduction पढ़ना है ना, तो सबसे पहले हमें ये तो जानना पड़ेगा कि reproduction होता क्या है। तो चलिए पहले हम reproduction की बात करते हैं, डेफिनेशन कि व्हाट इज़ अ reproduction, ठीक है, कि प्रजनन क्या है, ठीक है, reproduction क्या होता है। तो जब हम इसे डिफाइन करने की कोशिश करते हैं बेटा, जब हम इसको डिफाइन करने की कोशिश करते हैं तो हमें पता चलता है कि reproduction क्या है, एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है। कैसी है? एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है, यानी कि यह एक जीव, बायोलॉजिकल मतलब है कि जीवों के अंदर, ठीक है, हर, हर किसी के अंदर नहीं होती, ये जीवों के अंदर होने वाली एक प्रोसेस है जिसके अंदर हम ये बता सकते हैं कि एक एबिलिटी होती है जीवों के अंदर, किसी भी जीव के अंदर एक एबिलिटी होती है, ठीक है, किसकी? Ability of reproduce, ability of reproduce organism, ठीक है, या फिर ऑफ स्प्रिंग, ठीक है, यानी कि कोई जीव या फिर बच्चों को पैदा करना, ठीक है। तो ऑर्गेनिज्म या किसी भी ऑफ स्प्रिंग को रिप्रोड्यूस करने की जो एबिलिटी होती है उसको हम क्या कह सकते हैं, reproduction. और ख़ास बात एक यहाँ पे ध्यान रखने की होगी कि यहाँ पर जो एबिलिटी है ना बेटा, ठीक है, जिसके थ्रू हम क्या करेंगे, बेबी को प्रोड्यूस करेंगे, यानी ऑफ स्प्रिंग को प्रोड्यूस करेंगे, ये ऑफ स्प्रिंग जो होंगे वो कैसे होंगे, सिमिलर होंगे, similar to itself, offspring similar to itself, यानी कि जो इसके पेरेंट होंगे, ठीक है, उनसे बनने वाली ऑफ स्प्रिंग भी, उनसे बनने वाले बच्चे भी अपने ही पेरेंट के समान होंगे, अपने ही जनकों के समान होंगे, ठीक है। तो ये खास बात है किसकी, reproduction की, ठीक है। अब हम यदि बात को आगे बढ़ाएं तो बात आती है, अब हम चीज़ों को आगे बढ़ाएंगे किसमें, कि human reproduction. अभी हमने reproduction देखा, reproduction क्या है, अब हम ह्यूमन के अंदर देख रहे हैं, यानी human reproduction में खास बात क्या है।
ठीक है, तो देखो reproduction की डेफिनेशन तो यहाँ पर भी सेम रहेगी कि भाई एक एबिलिटी है जिसके थ्रू हम क्या करेंगे, ऑफस्प्रिंग को प्रोड्यूस करेंगे, तो इसमें तो कोई बदलाव आने वाला नहीं है। बदलाव इसमें आएगा कि जो ह्यूमन के अंदर से reproduction होता है वो कैसा है। तो ह्यूमन के अंदर ध्यान रखना से पहले कि ह्यूमन जो होता है वो सेक्सुअली क्या करता है, रिप्रोड्यूस करता है। ठीक है, क्या करता है, सेक्सुअली सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करेगा। ठीक है, पहली चीज़ ये। दूसरी चीज़ कि ये जो ह्यूमन होता है वो क्या होता है, वाइविपेरस होता है। कैसा होता है, वाइविपेरस होता है। और वाइविपेरस का मतलब क्या होता है कि ऐसे जीव जो क्या करें, ठीक है, बच्चों को जन्म देते हैं। ठीक है, यानी कि हम बोले कि चाइल्ड जो है, ठीक है, चाइल्ड को क्या करें, बर्थ। ठीक है, यानी जो चाइल्ड जो हैं उनको क्या करते हैं, बर्थ करते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, वाइविपेरस। या मैं सिंपल भाषा में बोलूँ तो बच्चों को जो जन्म दें, ठीक है, बच्चों को जो जन्म देते हैं, ठीक है, जो जन्म दें उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, वाइविपेरस। ठीक है, और तुम्हें पता चल गया हमें कि मेल के ह्यूमन के अंदर सेक्सुअली reproduction होता है। दूसरी चीज़ हमें पता चल गया कि ये वाइविपेरस होते हैं, यानी ये बच्चों को क्या करने वाले हैं, जन्म देने वाले हैं। ठीक है, चलिए अब एक्चुअली हम बात करते हैं यहाँ पर कि क्योंकि देखो हमसे जो भी NCERT ने पूछा है उनका उत्तर देना हमारा हमारी जिम्मेदारी बनती है। और हमने देखा कि दूसरे NCERT ने बोला है वाइविपेरस, इसका मतलब एक और बात मुझे यहाँ पर आपको बतानी पड़ेगी कि वाइविपेरस तो आप समझ गए कि ऐसे जीव जो अपने बच्चों को जन्म देंगे उनको हम क्या बोलेंगे, वाइविपेरस। बट नोट एक आता है, इसी से मिलता जुलता एक और वर्ड देखने को मिलेगा आपको जिसका नाम होता है ओविपेरस। ठीक है, उसी से मिलता जुलता एक और वर्ड मिलता है जिसका नाम क्या होता है, ओविपेरस। तो अब हमें ये बात करनी है कि ओविपेरस क्या है। ठीक है, तो ध्यान रखना जैसे भी हमने देखा था वाइविपेरस क्या होता है, चाइल्ड बर्थ करते हैं, उसी तरीके से ओविपेरस क्या होते हैं कि ऐसे जीव जो क्या करें, अंग एग को प्रोड्यूस करें। क्या करें, एग को प्रोड्यूस करते हैं, यानी कि अंडे देते हैं। सिंपल भाषा में हम क्या बोलें कि अंडे देने वाले। ठीक है, तो आपको याद रखना पड़ेगा यहाँ पर कि ऐसे जीव जो क्या हों कि बच्चों को देते हैं, ठीक है, चाइल्ड बर्थ करते हैं, उनको ओविपेरस कहते हैं। ठीक है, हम ओविपेरस कहते हैं। लेकिन ऐसे जीव जो अंडे दें या एग प्रोड्यूस करें उन्हें हम ओविपेरस कहते हैं। तो ये दो टर्मिनोलॉजी जो शब्दावली है वो हमें पता होनी चाहिए। ठीक है, तब हम चीज़ों को और आगे अच्छे से समझ पाएंगे। चलिए, तो हमने डेफिनेशन देख ली कि reproduction क्या है, हमने ये देख लिया कि वाइविपेरस ओविपेरस क्या होते हैं और ह्यूमन के अंदर किस टाइप का reproduction होता है। तो हमने देखा सेक्सुअली reproduction देखने को मिलता है। ठीक है, अब आगे चलते हैं।
अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं कि जो ह्यूमन के अंदर reproduction होता है। देखो पूरा reproduction समझने से पहले हम कुछ इवेंट्स देख लेते हैं जो अकॉर्डिंग टू NCERT ही है, मैं कोई अलग से नहीं बता रहा हूँ, बट NCERT में उसने रिप्रोडक्टिव इवेंट्स को ऐड किया है ह्यूमन के अंदर कि ह्यूमन में किस तरीके से reproduction होता है। यानी अपना ऐसा समझ सकते हो कि जो पूरी पिक्चर है reproduction की, उसका जो शॉर्ट में एक ट्रेलर है कि इस पूरी पिक्चर में है क्या, हम उसको शॉर्ट में देखने वाले हैं। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले हमारी बात चालू होती कहाँ, तो हम हेडिंग डालते पहले तो कि events of events of human, ठीक है, reproduction, यानी human reproduction के अंदर कौन कौन सी इवेंट होती हैं। इसमें आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है बेटा कि यदि human reproduction की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि हम एक बच्चे को जन्म देने की बात कर रहे हैं, एक बच्चे को, एक चाइल्ड को रिप्रोड्यूस करने की बात कर रहे हैं। तो आपको ये दिमाग में रख के चलना है कि यदि आपको एक बेबी को बनाना है, एक चाइल्ड को बनाना है, तो आपको क्या-क्या करना पड़ सकता है। जो आप एक बेबी को बनाने के लिए करते हैं ना, वही क्या है, इवेंट्स हैं। ठीक है, वही मिलकर क्या फॉर्म करते हैं, इवेंट्स फॉर्म करती हैं। तो सबसे पहले जब भी आपको एक बेबी बनाना है तो सबसे पहले एक बेबी को बनाने के लिए हमें स्पर्म या ओवम चाहिए होते हैं। यानी कि हम बोलें कि मेल के अंदर स्पर्म बनेगा जिसे मेल गेमेट कहेंगे, फीमेल के अंदर ओवम बनेगा जिसे फीमेल गेमेट कहेंगे। तो मेल गेमेट और फीमेल गेमेट जब आपस में मिलेंगे तो ही जाके कहीं बेबी को प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या रिक्वायरमेंट है, गेमेट। तो सबसे पहले प्रोसेस का नाम है बेटा गेमेटोजेनेसिस। क्या नाम है, गेमेटोजेनेसिस। तो पहली प्रोसेस का नाम है गेमेटोजेनेसिस। अब बात आती है कि गेमेटोजेनेसिस है क्या, तो आप देख पा रहे होंगे कि गेमेटोजेनेसिस के अंदर दो वर्ड हैं, एक है गेमेटो और दूसरा क्या है बेटा, जेनेसिस। और आप बता पाओगे कि गेमेटो का मतलब क्या है, गेमेट। सिंपल भाषा में बोलूँ तो गेमेटो का मतलब क्या है, गेमेट, और जेनेसिस का मतलब क्या होता है बेटा, फॉर्मेशन। जेनेसिस का मतलब क्या होता है, फॉर्मेशन। यानी यदि मैं दोनों को मिला के बोलूँ तो मुझे ये समझ में आता है कि गेमेट फॉर्मेशन यानी फॉर्मेशन ऑफ गेमेट, इसका मतलब क्या निकल के आता है, फॉर्मेशन ऑफ गेमेट। ठीक है, formation of gamete is called, is called gametogenesis. यही समझ में आया बेटा? आप खुद ध्यान से देखिए, शब्दावली को समझने की कोशिश कीजिए कि शब्दावली भी तो हमें यही कह रही है कि आपको क्या करना है, कुछ नहीं, गेमेट बनाने हैं। ठीक है, क्योंकि गेमेटो से वर्ड आया गेमेट और जेनेसिस से आया फॉर्मेशन, तो दोनों को मिला के समझ आया कि formation of gamete is called gametogenesis.
अब देखिए, आपको पता है कि यदि हमें गेमिट बनाने हैं तो उसका नाम है गेमेटोजेनेसिस, बट आपको पता है कि जो गेमिट है, ठीक है, दो तरीके के human reproduction में दो तरीके के गेमिट चाहिए होंगे। एक चाहिए होगा स्पर्म, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, मेल गेमिट कहते हैं। एक हमें चाहिए होगा, यानी जो गेमिट बनेंगे उसमें से एक गेमिट होगा स्पर्म जिसे मेल गेमिट कहते हैं, और दूसरा होगा ओवम जिसको हम क्या कहते हैं बेटा, फीमेल गेमिट कहते हैं। ठीक है, तो गेमेटोजेनेसिस से हमें दो गेमिट बनाने पड़ेंगे। एक गेमिट का नाम क्या है, मेल गेमिट, जिसका नाम है स्पर्म, और दूसरा गेमिट जो फीमेल के अंदर बनता है उसका नाम क्या है, ओवम। अब बात आती है कि जो स्पर्म है, ठीक है, स्पर्म को बनाने की जो प्रोसेस है उसका नाम होता है बेटा स्पर्मेटोजेनेसिस। क्या नाम होता है, स्पर्मेटोजेनेसिस। ठीक है, आप खुद समझदार हैं, आप देखिए जरा कि हमने मेल गेमिट का नाम क्या रखा है, स्पर्म, तो हमें स्पर्म को बनाना है, तो स्पर्म को बनाना क्या कहलाएगा, स्पर्मेटोजेनेसिस। इसी तरीके से ओवम को बनाना है तो इसका नाम क्या हो जाएगा, ऊजेनेसिस। क्या हो जाएगा, ऊजेनेसिस। हम इसको और अच्छे से समझ सकते हैं, हम ये देख सकते हैं बेटा कि देखो जिस तरह वर्ड को तोड़िए, इसके अंदर दो वर्ड है, स्पर्मेटो और जेनेसिस है। वही चीज़ स्पर्मेटो मतलब स्पर्म हो गया और जेनेसिस मतलब फॉर्मेशन हो गया, यानी स्पर्म को फॉर्मेशन करना। इसी तरीके से ऊजेनेसिस के अंदर ऊ हो गया और जेनेसिस हो गया, तो ऊ से याद रखिए आप कि ओवम है और जेनेसिस से मतलब फॉर्मेशन है। तो यदि ऊजेनेसिस यानी ओवम फॉर्मेशन को हम क्या कहेंगे, ऊजेनेसिस। और इन दोनों को मिला के ही हम क्या बोलेंगे, गेमेटोजेनेसिस। क्यों? क्योंकि एक्चुअली चाहे स्पर्म बनाएं, चाहे हम ओवम बनाएं, चाहे स्पर्मेटोजेनेसिस करें, चाहे ऊजेनेसिस करें, अल्टीमेटली कर तो हम यही रहे ना गेमेटोजेनेसिस। तो एक्चुअली आप ऐसा समझ सकते हो कि गेमेटोजेनेसिस के अंदर दो चीज़ें आती हैं, एक आता है स्पर्मेटोजेनेसिस, एक आता है ऊजेनेसिस। ठीक है, चलिए अब हम चीज़ों को आगे बढ़ाते हैं। ये हमारी पहली इवेंट थी जिसके अंदर हमारा फाइनल रिजल्ट निकला कि हमने क्या बना लिया है, स्पर्म और ओवम को बना लिया है। अब हमारे पास दूसरी सेकेंड इवेंट आती है, क्योंकि हमने स्पर्म को बना लिया है तो हमें स्पर्म को क्या करना पड़ेगा कि ओवम से मिलाने के लिए, और ओवम कहाँ है, फीमेल की बॉडी में है, स्पर्म कहाँ है, मेल की बॉडी में है। और क्योंकि फर्टिलाइजेशन आगे की जो प्रक्रिया है, आगे के जो इवेंट्स हैं वो फीमेल की बॉडी में होने वाले हैं, इस वजह से हमें जो हमारा स्पर्म है उसे फीमेल की बॉडी में ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। दिस प्रोसेस कॉल्ड इंसेमिनेशन, यानी जो नेक्स्ट प्रोसेस है जिसे हम इंसेमिनेशन कहते हैं, उसके अंदर हम क्या करने वाले हैं कि जो मेल के अंदर स्पर्म बना है उसे फीमेल की बॉडी में पहुंचाने वाले हैं। कहाँ पर, जेनिटल ट्रैक्ट के अंदर। तो यहाँ पर मैं क्या लिख सकता हूँ, ठीक है, यानी मैं डेफिनेशन यदि लिखूँ इसकी तो डेफिनेशन क्या निकल के आती है कि transfer of ठीक है, transfer of male gamete, male gamete क्यों? क्योंकि मेल गेमेट को ट्रांसफ़र करना है और उसका नाम आपको पता है कि हम क्या कहते हैं, स्पर्म। ठीक है, तो ट्रांसफ़र ऑफ मेल गेमेट यानी sperm into female genital tract, female genital tract, ठीक है, इज कॉल्ड इंसेमिनेशन। तो इंसेमिनेशन में कुछ नहीं करना है, हमें क्या करना है कि हमारे सीमेन को उठाना है, ठीक है, सॉरी स्पर्म जो है हमारा, ठीक है, जो स्पर्म होता है जो कि एक मेल गेमेट है, अभी हमने बात करी कि जो कि एक क्या है, एमजी यानी मेल गेमेट है। ठीक है, इसको हमें कहाँ ट्रांसफ़र करना है बेटा, फीमेल, कहाँ ट्रांसफ़र करना है, फीमेल जेनाइटल ट्रैक्ट में। ठीक है, तो सिंपल है ये, इसमें कुछ नहीं करना है कि जो मेल गेमेट है यानी स्पर्म है उसे फीमेल जेनाइटल ट्रैक्ट में यदि हम ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो this process is called insemination, उसे हम इंसेमिनेशन कहते हैं। अब आगे बात चलती है यानी थर्ड इवेंट की बात आती है, और थर्ड इवेंट का नाम क्या है बेटा, फर्टिलाइजेशन। क्या नाम है, फर्टिलाइजेशन। ठीक है, फर्टिलाइजेशन। अब हम यदि फर्टिलाइजेशन की बात करें तो फर्टिलाइजेशन को पहले हम डिफाइन करते हैं कि फर्टिलाइजेशन है क्या। तो हम यहाँ लिख सकते हैं क्या कि fusion of, fusion of sperm जो कि क्या है, एक मेल गेमेट है, ठीक है, स्पर्म जो कि एक मेल गेमेट है, तो fusion of sperm and ovum, ठीक है, एंड ओवम, ठीक है, तो ओवम क्या है, एक फीमेल गेमेट है, क्या ये एक फीमेल गेमेट है। ठीक है, तो स्पर्म मेल गेमेट हो गया, ओवम फीमेल गेमेट हो गया। यदि हम इनको फ्यूज़ करा दें, फ्यूज़ मतलब होता है मिला दें, ठीक है, फ्यूज़न करा दें मतलब मिला दें या जोड़ दें, तो क्या फॉर्म हो जाएगा हमारे पास, जायगोट। और इसी प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, फर्टिलाइजेशन। तो हम क्या लिख सकते हैं कि fusion of sperm and ovum to form, to form zygote, to form zygote is called, is called fertilization. तो हमने क्या देखा कि फर्टिलाइजेशन में कुछ नहीं करना है, हमें क्या करना है, स्पर्म जो गया, आपने देखा कि भाई स्पर्म हमने मेल की बॉडी में बनाया, उसका नाम था गेमेटोजेनेसिस प्रोसेस का। फिर उस स्पर्म को हमें क्या करना है, फीमेल की जेनिटल ट्रैक्ट में भेजना है, जिसका नाम था सेकेंड इवेंट इंसेमिनेशन। अब आपने उसको भेज दिया तो ये दोनों मिलेंगे स्पर्म और ओवम। तो मैं ऐसा कह सकता हूँ कि जैसे ही आपने फर्टिलाइजेशन के लिए क्या हुआ कि जैसे ही आपने स्पर्म को इंसेमिनेशन को तो फीमेल के जेनिटल ट्रैक्ट में भेजा तो स्पर्म को क्या मिल गया, ओवम। ठीक है, फीमेल की बॉडी में क्या मिल गया, ओवम। ये दोनों मिल गए और मिलने के बाद क्या बना लिया इन्होंने, जायगोट। क्या बना लिया इन्होंने, जायगोट को फॉर्म कर लिया। ठीक है, तो स्पर्म था हमारे पास, वो ओवम के साथ मिला और उसने एक नया स्ट्रक्चर बनाया जिसका नाम था जायगोट। और इसी प्रोसेस को यानी स्पर्म ओवम मिलकर जो जायगोट बनाते हैं, this process is called fertilization. इसी को हम क्या कहते हैं बेटा, इसी को हम फर्टिलाइजेशन कहते हैं।
अब आगे चलते हैं। अब नेक्स्ट इवेंट की बात आती है कि फर्टिलाइजेशन चलिए हो गया, अब आगे क्या करना है। तो तीसरे इवेंट के बाद नेक्स्ट इवेंट आता है fourth, this is called blastocyst formation. Blasto blastocyst formation, ठीक है, ब्लास्टोसिस्ट फॉर्मेशन। अब ये क्या होता है ब्लास्टोसिस्ट फॉर्मेशन? तो हमने ये देखा कि फर्टिलाइजेशन के बाद जायगोट बना। हमने क्या देखा कि आफ्टर फर्टिलाइजेशन, ठीक है, आफ्टर फर्टिलाइजेशन क्या हुआ, आफ्टर फर्टिलाइजेशन हमने देखा कि क्या फॉर्म हुआ, जायगोट फॉर्म हुआ, ठीक है। और जो जायगोट क्या होता है, एक टू एन स्ट्रक्चर होता है बेटा। आपको मैं और थोड़ा सा क्लियर करना चाहूँगा कि स्पर्म के अंदर एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं और ओवम के अंदर एन होते हैं। तो जब ये फर्टिलाइजेशन हुआ इनका, तो इन्होंने जायगोट बनाया जो कि two N number of chromosome का था। तो जो जायगोट है वो आपने देखा कि two N number of chromosome का था, ठीक है, जो कि एक सेल है। फिर इसने क्या किया कि आफ्टर फर्टिलाइजेशन जब जायगोट बन गया तो इसके अंदर हो जाती है माइटोसिस, और माइटोसिस के बाद इसके अंदर सिक्सटीन से लेके thirty two cell stage, cell stage form होती है, ठीक है, सेल स्टेज फॉर्म होती है। और इस स्टेज का ही नाम होता है ब्लास्टोसिस्ट। क्या नाम होता है? ब्लास्टोसिस्ट। एक्चुअली स्टेज का नाम नहीं बेटा, सही मायने में बोले तो जो ये स्ट्रक्चर बनता है, ठीक है, कि कौन सा स्ट्रक्चर, ये सोलह से बत्तीस सेल स्टेज वाला, इसी को हम क्या बोलते हैं, ब्लास्टोसिस्ट। क्या बोलते हैं? ब्लास्टोसिस्ट। ब्लास्टोसिस्ट डायरेक्ट नहीं बन जाता है एक्चुअली। जायगोट अभी आपने देखा कि एक सेल था, इसे माइटोसिस करके दो सेल बना लेता है इस तरीके से, फिर वो माइटोसिस करके ऐसे चार सेल फॉर्म कर लेता है, और ऐसे करके चार से आठ सेल का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है, आठ सेल का फॉर्मेशन हो जाता है। और ऐसे करके फाइनली कहाँ तक हम पहुँच जाते हैं, सोलह से बत्तीस सेल स्टेज तक पहुँच जाते हैं। जब सोलह से बत्तीस सेल स्टेज पहुँच जाती है तब हम इसका नाम क्या दे देते हैं, ब्लास्टोसिस्ट। क्या नाम दे देते हैं, ब्लास्टोसिस्ट। चलिए मैं कलर चेंज करता हूँ, इसे दिख नहीं रहा, सीधे हम यहाँ पे एक्चुअली लिख ही देते हैं कि इसका नाम क्या हो जाएगा, ब्लास्टोसिस्ट, ठीक है। अब ब्लास्टोसिस्ट भी बन गया माइटोसिस के बाद। अब आगे इवेंट को बढ़ाते हैं। इवेंट को जब हम आगे लेके जाते हैं तो नेक्स्ट इवेंट हमारे पास आती है इम्प्लांटेशन, क्योंकि ब्लास्टोसिस्ट बन गया है। अब ब्लास्टोसिस्ट को गर्भाशय में हमें यूट्रस के अंदर इम्प्लांट करना पड़ेगा। दिस प्रोसेस को इम्प्लांटेशन, ठीक है। तो इम्प्लांटेशन को भी मैं आपको और अच्छे से समझाऊंगा, आप ध्यान दीजिएगा कि हमने ये देखा ब्लास्टोसिस्ट तो बन गया था। अब ब्लास्टोसिस्ट क्या कर रहा है, अटैच कर रहा है किसके साथ, एंडोमेट्रियम के साथ, जो कि किसकी वॉल होती है, यूट्रस की, ठीक है। तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि इम्प्लांटेशन या फिर अटैचमेंट, ठीक है, अटैचमेंट, ठीक है, attachment या फिर मैं बोल सकता हूँ और, ठीक है, इम्प्लांट, इम्प्लांट अटैचमेंट ही ठीक है, क्योंकि डेफिनेशन का वर्ड यूज़ कर लेंगे हम यहाँ पे यदि आगे लिखेंगे तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ अटैचमेंट एंड डेवलपमेंट, ठीक है, डेवलपमेंट यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ कि वहीं पर इसका एक्चुअली विकास भी होने वाला है, यानी डेवलपमेंट भी होने वाला है। तो पहले तो अटैच होता है, फिर इसका डेवलपमेंट होता है ब्लास्टोसिस्ट का। तो attachment and development of blastocyst, of blastocyst in wall of uterus, in wall of uterus is called, is called implantation, is called im-, implantation, ठीक है, इम्प्लांटेशन, ठीक है। चलिए, तो हमने क्या देखा कि इम्प्लांटेशन का मतलब क्या निकल के आया कि जो हमारा ब्लास्टोसिस्ट बना था वो जो यूट्रस की बाल है उसके साथ अटैच हो जाता है, ठीक है, अटैचमेंट हो जाता है उसका, और बाद में वहाँ पे वो डेवलप करता है, इसी को हम क्या बोलते हैं, इम्प्लांटेशन। बट बात एक चीज़ और आती है कि जो वॉल है वो कौन सी वॉल है, क्योंकि यूट्रस की आपको पता है, ठीक है, यूट्रस में बेटा तीन वॉल होती हैं। कितनी वॉल होती हैं, तीन, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा और सही से कर देता हूँ। मान लीजिए ये यूट्रस में बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो यूट्रस के अंदर ये पहली लेयर हो गई, इसी के बाद मैं मान लेता हूँ कि ये दूसरी लेयर बन गई, ठीक है, ये दूसरी लेयर बन गई है, और इसी के अंदर एक और लेयर होती है, मान लीजिए थर्ड लेयर है, ठीक है, दिस इज थर्ड लेयर, ठीक है। तो जो ब्लास्टोसिस्ट है ये, ये मान लो ये एंडोमेट्रियम यहाँ पर, ये एंडोमेट्रियम जो होती है यहाँ पर आके चिपक जाता है, अटैच हो जाता है। दिस प्रोसेस कॉल्ड इम्प्लांटेशन। और जो लेयर होती है उस लेयर का नाम होता है inner layer, this called endometrium. उस लेयर का नाम क्या होता है, एंडोमेट्रियम। तो ये जो अटैचमेंट या डेवलपमेंट होता है ब्लास्टोसिस्ट का, वो कहाँ पर होता है, यूटेरस की एंडोमेट्रियम पे होता है, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट इवेंट की बात करते हैं। हमने अभी कितनी इवेंट कर लिए नंबर, हाँ पाँच इवेंट हो गई हमारी। नेक्स्ट इवेंट की हम बात करते हैं क्या कि जेस्टेशन, ठीक है। धीरे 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 हम इवेंट को ख़त्म करने पे चल रहे हैं। नेक्स्ट इवेंट हमारे पास जो सिक्स इवेंट है, this is called gestation period, ठीक है, जेस्टेशन, ठीक है, जेस्टेशन पीरियड, ठीक है, जेस्टेशन पीरियड। एक्चुअली सही मायने में यदि मैं बात करूँ तो इसको मैं प्रेगनेंसी पीरियड भी कह सकता हूँ, क्योंकि ये वही पीरियड है जिसके अंदर बेबी क्या होने वाला है, नाइन मंथ तक फीमेल की बॉडी में ग्रो करने वाला है, ठीक है। तो एक्चुअली जिसको हम सिंपल भाषा में बोल सकते हैं कि यहाँ पर एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होने वाला है, ठीक है, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट यहाँ पर होने वाला है। तो जेस्टेशन पीरियड में एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होता है, जो कि लगभग ये पीरियड नाइन मंथ का होता है, ठीक है, जो कि मैंने एक एवरेज पीरियड की बात कर रहा हूँ, ठीक है, कोई फिक्स पीरियड नहीं है। आप इससे थोड़ा सा नीचे भी हो सकता है या फिर ऊपर भी जा सकते हैं, यानी नाइन मंथ से ऊपर भी जा सकते हैं और नीचे भी हम जा सकते हैं। बट जनरली एवरेज हम बात करें तो नाइन मंथ की प्रेगनेंसी होती है, जिसके अंदर बेबी डेवलपमेंट करता है, एम्ब्रियो डेवलप करता है, जिसे हम गेस्टेशन पीरियड कहते हैं। तो इसको हम और अच्छे से बाद में डिटेल में पढ़ेंगे। अभी सिर्फ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि गेस्टेशन पीरियड में होने क्या वाला है। तो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होगा, ठीक है, बच्चे का डेवलपमेंट होगा, और ये प्रोसेस लगभग नाइन मंथ तक चलने वाली है। अब बात आती है इसके बाद नेक्स्ट इवेंट की, वापस one again once again seventh process है जिसका नाम होता है बेटा पार्चुरेशन। क्या नाम होता है? पार्चुरेशन। तो पार्चुरेशन क्या है आप देखें, यदि मैं इसको डिफाइन करूं तो पार्चुरेशन मतलब होता है सिंपल भाषा में कि डिलीवरी ऑफ बेबी। किसकी डिलीवरी करें हमें? बेबी की। तो delivery delivery of baby, delivery of baby is called is called parturition. इसे हम क्या बोलेंगे? पार्चुरेशन। आपको यदि मैं बता मैं बताना चाहूँगा कि देखिए हमने क्या देखा था कि हमारा जो जेस्टेशन पीरियड था वो लगभग नौ महीने का था, नाइन मंथ का जेस्टेशन पीरियड था। अभी जो जेस्टेशन पीरियड है इसमें बेबी डेवलप हो जाता है, यानी जो ब्लास्टोसिस्ट था वो फाइनली ब्लास्टोसिस्ट क्या बनाता है, एम्ब्रियो फॉर्म कर लेता है धीरे धीरे, और यही नाइन मंथ में एम्ब्रियो एक फीटस का आकार ले लेता है, यानी एक बच्चे का आकार ले लेता है। और ये बच्चा after nine month after nine month क्या होता है, डिलीवर हो जाता है। ठीक है, डिलीवर मतलब बाहर आ जाता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि नौ महीने तक वो कहाँ था, यूट्रस के। नौ महीने कहाँ था, ये यूट्रस के अंदर था। ठीक है, जहाँ पर वो डेवलप हो रहा था। लेकिन जब नौ महीने हो गए और बच्चा धीरे धीरे क्या होगा, पहले शुरू में ब्लास्टोसिस्ट के फॉर्म में था, फिर वो एम्ब्रियो के फॉर्म में हुआ, फिर वो फीटस के फॉर्म में आया, फिर वो डिलीवर कर दिया। ठीक है, नौ महीने बाद तो जब वो डिलीवर हो गया, ठीक है, तो इसी प्रोसेस को, यानी जो डिलीवरी की प्रोसेस है, इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, पार्चुरेशन। ठीक है, क्या बोलते हैं, पार्चुरेशन। तो जल्दी से हम क्विक रिवीजन एक करते हैं। हम क्या देख पाएंगे क्विक रिवीजन के अंदर कि हमने कितनी इवेंट पढ़ी, टोटल सात इवेंट पढ़ी हैं। उनमें से एक एक इवेंट को मैं आपको वापस दिखा देता हूँ। ठीक है, चलिए, हमने शुरू में बात करी थी कि जो हमारे अंदर reproduction होता है, ठीक है, वो कैसा होता है, सेक्सुअल reproduction होता है। कैसा reproduction है, सेक्सुअल reproduction है। और इन reproduction के अंदर, ठीक है, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, थोड़ा सा हाईलाइट रहेगा, ठीक है, ताकि आपको समझने में थोड़ा सा इजी होगा, ठीक है, आसान होगा। ठीक है, चलिए, तो हमने देखा कि ह्यूमन के अंदर सेक्सुअल reproduction होता है और वो वाइविपेरस होता है। फिर हमने देखा कि वो वाइविपेरस से मिलता जुलता एक वर्ड है जिसका नाम है ओविपेरस है। ठीक है, फिर मैंने आपको ये भी बताया कि ओविपेरस क्या होते हैं। फिर हमने बोला इवेंट की बात, तो सबसे पहले गेमेटोजेनेसिस की बात आई, जिसमें हमने क्या किया, गेमेट बनाए, और हमने दो टाइप के गेमेट बनाए, एक स्पर्म एक ओवम। स्पर्म को बनाने के लिए हम वर्ड यूज़ किया स्पर्मेटोजेनेसिस, और ओवम को बनाने के लिए हमने यूज़ किया ओजेनेसिस।
फिर जब गेमेट बन गए तो इनको गेमेट को मिलाना है। तो मिलाने के लिए मैंने क्या प्रोसेस अपना इंसेमिनेशन, जिसमें हम जो स्पर्म था उसको मैंने फीमेल जेनाइटल ट्रैक में ट्रांसफ़र किया। ठीक है, कहाँ ट्रांसफ़र किया, फीमेल के जेनाइटल ट्रैक में। This process called insemination. Then अब हमने जो स्पर्म है उसको फीमेल के पास पहुंचा दिया है, तो मिलेंगे आपस में, यानी फ्यूज़न होगा दोनों का। जब फ्यूज़न होता है किसका, स्पर्म का और ओवम का, तब हम इसको क्या कहते हैं, फर्टिलाइजेशन। क्यों? क्योंकि इसका रिजल्ट भी क्या बनता है, जायगोट। तो इसमें होता क्या है कि स्पर्म जो कि एन होता है, ओवम जो कि एन होता है, हेप्लोइड, एन मतलब होता है हेप्लोइड, एन का मतलब क्या है बेटा, हेप्लोइड। ठीक है, और जहाँ पर आपको टू एन मिलता है उसका मतलब समझिए आप कि डिप्लोइड है, वो क्या है, डिप्लोइड है। तो आपको ध्यान रखना हेप्लोइड डिप्लोइड क्या होते हैं। तो स्पर्म ओवम हेप्लोइड हैं, लेकिन यही मैं जायगोट की बात करूँ तो जायगोट क्या हो जाता है बेटा, टू एन, जो कि एक डिप्लोइड स्ट्रक्चर है। और ये किससे बनता है, फर्टिलाइजेशन, क्योंकि फर्टिलाइजेशन का मतलब ही क्या होता है, fusion of sperm and ovum. हाँ, एक चीज़ मैं आपको यहाँ और बताना चाहूँगा कि फर्टिलाइजेशन को ही हम क्या कह सकते हैं, तो also known as, also known as syngamy. ठीक है, ये NCERT में ही लिखा हुआ है कि हम फर्टिलाइजेशन के लिए हम सिंगेमी वर्ड भी यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे फर्टिलाइजेशन हुआ तो जो जायगोट होता है ना, वो धीरे धीरे डेवलप करता है, माइटोसिस करता है और धीरे धीरे करके 16 से 32 सेल स्टेज बना लेता है, यानी कि धीरे धीरे ग्रो करके सेल की संख्या बढ़ रही है। और जब सेल 16 से 32 पहुंच जाती है तब उसका नाम बदल बदल के हम क्या कर देते हैं, ब्लास्टोसिस्ट, यानी जायगोट ही का ही नाम हम बदल के क्या हो जाता है बेटा, ब्लास्टोसिस्ट हो जाता है। अब जैसे जैसे ब्लास्टोसिस्ट बना उ, उसका क्या हुआ, करना पड़ेगा आपको अटैचमेंट देना पड़ेगा, नहीं तो, तो आउट हो जाएगा फीमेल जेनिटल ट्रैक्ट से। तो कहाँ करना पड़ेगा, यूट्रस में। रीज़न क्योंकि बेबी का इम्प्लांटेशन नहीं होगा और 9 महीने तक वहीं रहेगा वो। तो इम्प्लांटेशन में हमने क्या किया कि अटैचमेंट पहले दिया, फिर उसका डेवलपमेंट दिया, किसका, ब्लास्टोसिस्ट का, कहाँ पर, यूट्रस के बाल में, और यूट्रस के बाल का नाम था एंडोमेट्रियम, और इसी प्रोसेस को हम इम्प्लांटेशन कहते हैं। फिर हमने देखा कि जब इम्प्लांटेशन हो गया तो बेबी को जो एम्ब्रियो है उसको डेवलपमेंट करना पड़ेगा, तो एम्ब्रियोनिक को डेवलपमेंट को ही हमने क्या बोला, जेस्टेशन पीरियड, जिसमें एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होता है और ये पीरियड 9 महीने का होता है। जिसमें क्या होता है एक्चुअली कि जो ब्लास्टोसिस्ट बना था पहले वो एम्ब्रियो में कन्वर्ट होकर फीटस में कन्वर्ट हो जाता है। और जब ये पूरी प्रोसेस हो जाती है तो लास्ट में क्या होता है, बेबी को बाहर करना है, तो उस प्रोसेस का नाम क्या है, पार्चुरेशन। तो पार्चुरेशन में हम क्या करते हैं, बेबी की डिलीवरी को डन करते हैं। ठीक है, चलिए आशा करता हूँ और मुझे उम्मीद है कि आपको इस चैप्टर का जो Introduction है वो काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया, क्योंकि आज हम Introduction डिस्कस करने वाले थे और यही Introduction है जिसमें हमने देखा कि ह्यूमन के अंदर कैसा reproduction है और ह्यूमन के अंदर कौन सी इवेंट होती हैं। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं दी नेक्स्ट क्लास की। ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे किसको, मेल का रिप्रोडक्टिव सिस्टम। क्या बात करेंगे, मेल का रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा, और यदि कोई भी दिक्कत है तो आप मुझे, ठीक है, मैसेज कर सकते हैं। साथ यदि आपको कोई pdf नोट्स चाहिए होंगे इसके तो भी आपको, आप लिंक में देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ये भी मिल जाएगा, ठीक है। फ्री हैंड रिटन नोट्स आपको अवेलेबल हो जाएंगे। साथ में आपसे आशा करता हूँ कि यदि आपको चीज़ें अच्छी लगी हों, समझ में आई हों, तो मुझे मोटिवेट करने के लिए और मुझे थोड़ा सा सपोर्ट करने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को क्या करेंगे आप, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है, सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हम चीज़ों को ख़त्म करते हैं और अगेंस्ट हम कल मिलते हैं हमारी नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। चलिए बाय बाय बच्चों।